जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास के इस पावन समय में आज हम आपको कार्तिक मास महात्म्य के दूसरे अध्याय की परम सुंदर कथा को सुनाने जा रहे हैं, जो कि इस प्रकार है। सूत जी महाराज शौनक आदि सभी ऋषियों से आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे ऋषियों, भगवान श्री कृष्ण जी ने आगे का हाल सुनाते हुए सत्यभामा से कहा है कि हे सत्यभामा, अपने पिता और पति की मृत्यु का हाल सुनकर गुणवती अत्यंत दुखी हुई और रुदन करने लगी। अपने पिता और पति के वियोग दुख से पीड़ित होकर वह करुण स्वर में विलाप करने लगी। हा नाथ, हा नाथ, हे तात, आप दोनों मुझे अकेली छोड़कर कहाँ चले गए? मैं अनाथ बालिका आपके बिना अब क्या करूंगी? अब कौन घर में बैठी हुई मुझ कुशलहीन दुखिनी स्त्री का भोजन और वस्त्र आदि के द्वारा पालन करेगा? इस प्रकार बारंबार दुखी हृदय से विलाप करके वह बहुत देर के बाद चुप हुई है। गुणवती शुभ कर्म करने वाली थी। उसने घर का सारा सामान बेचकर अपनी शक्ति के अनुसार पिता और पति का पारलौकिक कर्म किया है। भगवान में उसकी श्रद्धा थी, इसलिए उसने सब कुछ विधि पूर्वक किया है। तत्पश्चात वह उसी नगर में निवास करने लगी। शांत भाव से सत्य शौच आदि के पालन में तत्पर हो भगवान विष्णु के भजन में समय बिताने लगी हैं। भगवान के श्री चरणों में उसका अगाध प्रेम था। उसने अपने जीवन भर दो व्रतों का विधि पूर्वक पालन किया। एक तो एकादशी को उपवास और दूसरा कार्तिक मास का भली भांति सेवन। हे प्रिय, ये दोनों व्रत मुझे बहुत ही प्रिय हैं। ये पुण्य उत्पन्न करने वाले पुत्र और संपत्ति के दाता तथा भोग और मोक्ष प्रदान करने वाले हैं। जो कार्तिक के महीने में सूर्य के तुला राशि पर रहते हुए प्रातःकाल स्नान करते हैं, वे महापातकी होने पर भी मुक्त हो जाते हैं। जो मनुष्य कार्तिक मास में स्नान, जागरण, दीपदान और तुलसी वन का पालन करते हैं, वे साक्षात भगवान विष्णु के स्वरूप हैं। जो लोग श्री विष्णु मंदिर में झाड़ू देते, स्वास्तिक आदि निवेदन करते हैं और श्री विष्णु भगवान जी की पूजा करते रहते हैं, वे जीवन मुक्त हैं। जो कार्तिक मास में 3 दिन भी इस नियम का पालन करते हैं, वे देवताओं के लिए भी वंदनीय हो जाते हैं। फिर जिन लोगों ने आज जन्म इस कार्तिक व्रत का अनुष्ठान किया है, उनके लिए तो कहना ही क्या है। इस प्रकार गुणवती प्रतिवर्ष कार्तिक मास का व्रत किया करती थी।
वह श्री विष्णु भगवान की परिचर्या में नित्य निरंतर भक्ति पूर्वक मन लगाए रहती थी। एक समय जबकि जरा अवस्था से उसके सारे अंग दुर्बल हो गए थे और वह स्वयं भी ज्वर से पीड़ित थी, किसी तरह से धीरे धीरे चलकर गंगा जी के तट पर स्नान करने के लिए आई हैं। ज्यों ही उसने गंगा जी के भीतर पैर रखा, त्यों ही वह शीत से पीड़ित होकर कांपती हुई गिर पड़ी। उस घबराहट की दशा में ही उसने देखा कि आकाश से विमान उतर रहा है, जो शंख, चक्र, गदा और पद्म धारण करने वाले श्री विष्णु रूपधारी पार्षदों से सुशोभित है और उसमें गरुड़ चिन्ह से अंकित ध्वजा फहरा रही है। विमान के निकट आने पर वह दिव्य स्वरूप धारण करके उस पर बैठ गई। उसके लिए चंवर ढुलाया जाने लगा। मेरे पार्षद उसे वैकुंठ धाम ले चले। विमान पर बैठी हुई गुणवती प्रज्वलित अग्निशिखा के समान तेजस्विनी जान पड़ती थी। कार्तिक मास के व्रत के पुण्य से उसे मेरे निकट स्थान मिला। तदनंतर जब मैं ब्रह्मा आदि देवताओं की प्रार्थना से इस पृथ्वी पर आया, तब मेरे पार्षदगण भी मेरे साथ ही आए हैं। हे भामिनी, समस्त यादव मेरे पार्षदगण ही हैं। ये मेरे समान गुणों से शोभा पाने वाले और मेरे प्रियतम हैं। जो तुम्हारे पिता देव शर्मा थे, वे ही अब सत्राजित हुए हैं। हे शुभे, चंद्र शर्मा ही अक्रूर हैं और तुम गुणवती हो। कार्तिक मास के व्रत के पुण्य से तुमने मेरी प्रसन्नता को बहुत बढ़ाया है। पूर्व जन्म में तुमने मेरे मंदिर के द्वार पर जो तुलसी जी की वाटिका लगाकर रखी थी, इसी से तुम्हारे आंगन में कल्प वृक्ष शोभा पा रहा है। पूर्व काल में तुमने जो कार्तिक मास में दीप दान किया था, उसी के प्रभाव से तुम्हारे घर में यह स्थिर लक्ष्मी प्राप्त हुई है। तथा तुमने जो अपने व्रत आदि सब कर्मों को पति स्वरूप श्री विष्णु भगवान की सेवा में निवेदन किया था, इसलिए तुम मेरी पत्नी हुई हो। जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत जो कार्तिक मास के व्रत का अनुष्ठान किया है, उसके प्रभाव से तुम्हारा मुझसे कभी भी वियोग नहीं होगा। हे सत्यभामे, इस प्रकार जो मनुष्य कार्तिक मास में व्रत पारायण होते हैं, वे मेरे ही समीप आते हैं। जिस प्रकार कि तुम मुझे प्रसन्नता देती हुई यहाँ आई हो, केवल यज्ञ, दान, तप और व्रत करने वाले मनुष्य कार्तिक मास के व्रत की पुण्य की एक कला भी नहीं पा सकते हैं। इस कारण कार्तिक मास में सबको प्रातः स्नान के नियम का पालन और बाकी सभी धर्मों का पालन अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य मात्र मेरी कृपा का अधिकारी हो जाता है। हे सत्यभामे, जिस मनुष्य ने अपने जीवन में सदा ही कार्तिक मास के व्रत का अनुष्ठान किया है, भगवान के चरणों में अपने मन को लगाया है, तुलसी जी का पूरी श्रद्धा भावना से पूजन किया है, प्रतिदिन जिसने कार्तिक मास में तुलसी जी के समीप दीपक जलाया है, वे अवश्य ही मेरी कृपा के अधिकारी हो जाते हैं और उन्हें जीवन में सभी तरह के सुख, संपत्ति, आनंद प्राप्त होते हैं और इस जीवन के पश्चात उन्हें वैकुंठ धाम की प्राप्ति हो जाती है, जहां से वापस नहीं आना पड़ता है। इतनी कथा सुनाकर श्री सूत जी महाराज शौनक आदि सभी ऋषियों से कहने लगे हैं कि हे ऋषियों, इस कारण कार्तिक मास में अवश्य ही सब धर्मों का पालन करना चाहिए, क्योंकि कार्तिक मास स्वयं भगवान श्री कृष्ण जी को अति प्रिय है। इसी कारण सत्यभामा से उन्होंने बड़ी ये सुंदर कथा कही थी। हे ऋषियों, जगत के स्वामी भगवान श्री कृष्ण जी के श्री मुख से अपने पूर्व जन्म के पुण्यमय वैभव की कथा को सुनकर उस समय महारानी सत्यभामा को बड़ा हर्ष हुआ है। आज सत्यभामा बारंबार भगवान श्री कृष्ण जी को नमन करने लगी हैं। इतनी सुंदर कथा को सुनकर वो इतनी आनंद मग्न हुई हैं कि उनके मन में एक ही इच्छा है कि प्रभु से आगे की कथा का वर्णन सुन लूं। कार्तिक मास में किन किन नियमों का पालन करना है, कार्तिक मास में किस तरह से भगवान की भक्ति करनी है, ये सब ज्ञान मुझे भी अब होना चाहिए। सत्यभामा के मन में ऐसे भाव आए हैं और उधर भगवान श्री कृष्ण जी सत्यभामा को आनंद में देखकर स्वयं आनंद मग्न हुए हैं, क्योंकि भगवान अपने भक्तों को देखकर सदा आनंद में रहते हैं। अगर भगवान के भक्त आनंद में हैं तो भगवान भी आनंद में हैं। अगर भगवान के भक्त किसी कष्ट में हैं तो भगवान उनके कष्टों को दूर करते हैं। अगर भगवान के भक्त किसी आनंद के सागर में डुबकी लगा रहे हैं तो भगवान उन्हें देखकर प्रसन्न होते हैं और उनके आनंद को और बढ़ा देते हैं। इसी कारण आज सत्यभामा का आनंद प्रतिक्षण बढ़ रहा है। इतनी कथा सुनाकर श्री सूत जी महाराज शौनक आदि अठासी हजार ऋषियों से कहने लगे हैं कि हे ऋषियों, कार्तिक मास की कथा की यही महिमा है कि जो कोई इस कथा को सुनता है उसका मन इस कथा में लग जाता है। उसके मन में केवल एक ही बात आती है कि इस कथा को और सुनूं, और सुनूं, और सुनूं, क्योंकि इस कथा से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। इस कथा से मनुष्य को सभी तरह के सुख प्राप्त होते हैं। जिसे धन की इच्छा हो इस कथा को सुनने मात्र से उसे धन की प्राप्ति हो जाती है। जिसे अपने दुख दूर करने हो, इस कथा को सुनने मात्र से उसके सभी दुख दूर हो जाते हैं। जिसे संतान की इच्छा हो, उसे कार्तिक मास की कथा के पुण्य के प्रभाव से संतान की प्राप्ति होती है। और जिसे भगवान के चरणों में भक्ति की आवश्यकता महसूस होती हो, जिसे भगवान के चरणों का प्रेम प्राप्त करना हो, उसे भगवान अपना प्रेम दे देते हैं। संसारिक मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं और उसके पश्चात भगवान के श्री चरणों में प्रेम भी हो जाता है। और इस मनुष्य जीवन के अंत समय में ऐसे मनुष्यों को भगवान के धाम की प्राप्ति हो जाती है। भगवान जी ने यही तो इस कथा में सत्यभामा से बताया है। तो हे ऋषियों, कार्तिक मास में मनुष्य मात्र को अपने मन को भगवान के चरणों में लगाकर भगवान की भक्ति अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि इस मास में जितना भी भगवान का नाम लिया जाए, जितनी भी भगवान की कथा सुनी जाए, जितना भी भगवान की भक्ति की जाए, उसका फल अनंत गुना होकर प्राप्त होता है। इस कारण कार्तिक मास से बढ़कर और कोई मास ऐसा नहीं है कि जिससे भगवान की प्राप्ति अति शीघ्र हो सके। तो यहीं पर कार्तिक मास महात्म्य के दूसरे अध्याय की कथा का विश्राम होता है। अगले अध्याय में आप आगे की कथा को सुन पाएंगे। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से इस कथा को आपने सुना, आप सबका हार्दिक धन्यवाद। जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, सदगुरुदेव श्री बंसी वाले महाराज की जय, कार्तिक मास महात्म्य की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।